Hello everyone, welcome back to our channel JKSSB ADDA 614. So this is Amit. आज जो मैं आपकी क्लास लेने वाला हूँ वो है मैथमेटिक्स की। यहाँ पे NUMBER SYSTEM का पार्ट थर्ड, पार्ट टू के ऊपर आपने पार्ट फर्स्ट और सेकंड के अंदर आपने हमें काफ़ी यहाँ पे अच्छा रिस्पांस दिया है यहाँ पे, तो पार्ट थर्ड के ऊपर भी उतना ही प्यार आपका मिलेगा जितना आपने पार्ट वन और पार्ट टू के ऊपर हमें दिया हुआ, क्योंकि आज इसके अंदर आज हम क्वेश्चंस करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि तुम्हें एग्ज़ाम के अंदर जैसे तुम्हें मिलेंगे वैसे तुम्हें यहाँ पे पक्का एक तो एक क्वेश्चन आपको इसके रिलेटेड आपको एग्ज़ाम के अंदर मिल सकता है। जो लेक्चर नंबर थर्ड है इसमें से आपको एक क्वेश्चन आपको पक्का एग्जाम के अंदर मिलेगा मिलेगा। तो आपने ये वीडियो पूरी स्टार्टिंग से लेके एंड तक वीडियो आपने देखनी है ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए ये कंसेप्ट, ठीक है। तो इसके अंदर आज डिस्कस कर लेते हैं क्या-क्या हमने पढ़ना है भाई। तो सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं फ्रैक्शन। फ्रैक्शन के अंदर यहाँ पे आपको चीज़ें देखनी है, एक तो स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन और एक लार्जेस्ट फ्रैक्शन, ठीक है, स्मॉल और यहाँ पे लार्ज फ्रैक्शन आपको हमें बतानी है। तो सबसे पहले बेटा अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ पे वन है एक नंबर और एक टू है यहाँ पे, तो आप इसमें से मुझे बताओ इसमें से बड़ा नंबर कौन सा है, वन बड़ा है या टू बड़ा है? तो आप बोलोगे कि टू आपका बड़ा है और वन आपका छोटा है, तो इसका मतलब इसको हम कैसे लिखेंगे, one is less than two, कि वन जो है वो टू से क्या है, छोटा है, तो इसलिए हमने यहाँ पे लेस देन का यहाँ पे साइन डाल दिया। तो ये यूज होगा यहाँ पे स्मॉल के लिए। अगर यहाँ पे टू है और यहाँ पे वन है तो मुझे बताना है कि इनमें से नंबर बड़ा कौन सा है। तो आप सभी को पता चल गया यहाँ पे कौन है, टू है, तो टू is greater than one, तो ये ग्रेटर आपका साइन होगा किसके लिए, लार्ज के लिए यूज, ठीक है। वैसे ही बेटा यहाँ पे आपका one by two, one by three, ठीक है, one by four, one by five, तो इसमें से पूछ लेगा आपसे कि इसमें से सबसे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन कौन सी है, सबसे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन कौन सा है, ठीक है जी। तो इसको निकालने के लिए दो से तीन से मेथड रह सकते हैं हमारे, ठीक है। पहला मेथड बोलता है यहाँ पे पहले और दूसरा नंबर लो, ठीक है, और इनका यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट करो नीचे से, ठीक है, बट नीचे से थ्री वन या थ्री, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा टू, और आप सभी को पता है थ्री जो होता है वो बड़ा होता है टू से, ठीक है, तो it means ये वन बाई टू आपका बड़ा होगा किससे, वन बाई थ्री से। तो वैसे अगला कंपैरिजन होगा वो होगा वन बाई थ्री और वन बाई फोर से, ये ले जाओ इधर, इसको ले जाओ इधर, ये कितना हो जाएगा फोर और ये कितना हो जाएगा थ्री, और आप सभी को पता चल गया फोर जो है ना ये बड़ा होता है थ्री से, तो मतलब वन बाई थ्री आपका बड़ा है किससे, वन बाई फोर से, ठीक है। तो वैसे ही वन बाई फोर बड़ा होगा किससे, वन बाई फाइव से। तो इसमें से मुझे सबसे स्मॉलेस्ट निकालनी है तो वो आप आराम से निकाल सकते हो। बट अगर हम ऐसा करते चले तो एग्ज़ाम के अंदर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम इतना इसको टाइम दें।
हमारा काम क्या है यहाँ पे, हमारा एक ही मेथड यहाँ पे रहने वाला है। हमने क्या करना है कि ये न्यूमिनेटर होता है ऊपर वाला और डिनोमिनेटर होता है यहाँ पे नीचे वाला। न्यूमिनेटर के अंदर जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे ज़ीरो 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 और ज़ीरो लगा दो बस, और कुछ नहीं करना तुम्हें बस, ठीक है जी। क्या लगाना है, ज़ीरो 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 लगा दो सभी के ऊपर, तो आपका आराम से आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। ये देखो टू से ये कितना टाइम कटेगा, फाइव टाइम, तो मतलब ये आ जाएगा फाइव, ठीक है। ये फाइव से कितना कटेगा, टू टाइम, तो ये आ जाएगा तुम्हारा टू आ जाएगा, ठीक है। ये तुम्हारा और भी टू से कट जाता है, ये टू टू जा फोर, ये टू फाइव जा टेन, तो ये कितना आ जाएगा आपका two point five, two point five आ गया। जब फाइव अपॉइंट टू को डिवाइड करोगे टू पॉइंट फाइव आ गया, तो टेन अपॉइंट थ्री का मतलब होता है थ्री थ्री जा नाइन पॉइंट थ्री। तो अब इसमें से अब मुझे आप इजीली बताओ कि सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है। पाँच सबसे लार्जेस्ट होगा, थ्री पॉइंट थ्री आपका ये भी तुम्हारा ठीक है, टू पॉइंट फाइव ये स्मॉलेस्ट है, बट इन सभी से यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट नंबर दिखाई दे रहा है मुझे कौन, टू दिखाई दे रहा है, और टू आपको सबसे स्मॉलेस्ट दिखाई दे रहा है, तो मीन्स यहाँ पे यो ये वाली लास्ट वाला नंबर था ना, ये लास्ट वाला नंबर क्या था, वन बाई फाइव, तो ये इनमें से सबसे क्या है, स्मॉलेस्ट नंबर होगा, ठीक है। मेरा कहने का मतलब है कि जब आपको ऐसे नंबर दिए हो one by two, one by three, one by four, one by five, तो आपने खाली ऊपर ज़ीरो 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 लगा दो और डिवाइड करके देखो कि कौन सा स्मॉलेस्ट और कौन सा यहाँ पे लार्जेस्ट आता है। तो फाइव आपका अगर बात करें तो लार्जेस्ट नंबर की, अगर हम बात करें किसकी, लार्जेस्ट की, तो हम बात करेंगे वन बाई टू सबसे लार्जेस्ट है, ठीक है, क्योंकि फाइव है ना, फाइव, तो फाइव कब था, वन बाई टू के ऊपर था, ठीक है। तो वन बाई टू सबसे लार्जेस्ट है और सबसे स्मॉलेस्ट कौन सी वैल्यू आई है, वन बाई फाइव आई है। तो ऐसे ही अब हम यहाँ पे धीरे धीरे क्वेश्चन कर लेते हैं भाई। सो पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, बोल रहा which are the following fraction is the smallest. इसमें से मुझे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन बतानी है, seven upon six, seven upon nine, four upon five या फाइव अपॉन सेवन, इसमें से मुझे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन आपको बताना है। सबसे पहला काम है हमारा, हमने इस फ्रैक्शन को लिखना है पहले, ठीक है, सिंपल फॉर्म में सेवन अपॉन सिक्स, फिर क्या है सेवन अपॉन नाइन, अगला है four upon five and next is five upon seven. तो पहला काम हमारा आता है यहाँ पे क्या लगाना भाई, ज़ीरो ज़ीरो लगा दो सभी के साथ, ज़ीरो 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 एंड ज़ीरो। जो चीज़ें एग्जैक्ट कट हो जाती हैं उनको काट दो भाई, ठीक है जी। जैसे तुम्हारा ये फाइव वन या फाइव, ये फाइव से तुम्हारा एट टाइम कितना होता है फोर्टी, ठीक है जी। अब तुम्हें ये भी पता है ये सिक्स से तुम्हारा कितना होगा, सिक्स इंटू इलेवन कितना होता है, सिक्सटी सिक्स होता है, और ये इलेवन पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। इसको हम एज इट इज़ रख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्लैश करता है ना दो जगह, ठीक है, जैसे तुम्हारा फाइव फाइव आ जाएगा तो फिर डेसिमल हमें लेना पड़ता है, ठीक है। बट यहाँ पे तुम्हारा अभी देख लेते हैं और कोई क्लैश आता है कहीं इलेवन पॉइंट कुछ समथिंग आता है, आता है तो हमें फिर वो आगे सॉल्व करना पड़ेगा। अब तुम्हें ये भी पता है ये तुम्हारा सेवन से सेवन टाइम कितना होता है, फोर्टी नाइन, और पचास में से यहाँ पे फोर्टी नाइन के तो वन बचा, तो यहाँ पे टू कैरी हो गया, यहाँ पे टू ले लिया, ठीक है जी। तो ये तुम्हारा सेवन वन जा कितना हो जाएगा सेवन, तो ये सेवन पॉइंट वन आएगा, ठीक है। अब इसको काट लेता है नौ से सत्तर टाइम, ये नौ से सत्तर टाइम नौ छः कितना होता है, तिरसठ होता है, ठीक है जी। हाँ ठीक है जी, ठीक है। ये तुम्हारा सात नौ तिरसठ हो जाएगा, ये भी तुम्हारा सेवन आएगा, सेवन पॉइंट समथिंग आएगा। अब, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे सेवन है और यहाँ पे भी क्या है, सेवन आ रहा है। तो अब यहाँ पे क्लैश आया है तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, पूरा सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे अब देख लो भाई, मैंने बोला है सेवेंटी को यहाँ पे पूरा नाइन से डिवाइड करो, ये सेवन से तुम्हारा नाइन को यहाँ पे डिवाइड करो, यहाँ पे नाइन सेवन या कितना होता है, सिक्सटी थ्री होता है, ठीक है। ये सत्तर में से तीन गए तो कितने बचे तुम्हारे, सात ही बचे यहाँ पे, ठीक है जी। तो सात है, फिर से ज़ीरो आ जाएगा, डेसिमल लगा लिया तो सात सात, तो ये सेवन पॉइंट सेवन है, ठीक है, और ये सेवन पॉइंट वन है यहाँ पे, ठीक है जी। अब इनको सॉल्व किया, अब आप मुझे बताना भाई, ठीक है जी, ये आ रहा है तुम्हारा पहली टर्म आ रही है इलेवन पॉइंट समथिंग, दूसरी आ रही है सेवन पॉइंट सेवन, तीसरी आ रही है एट, और यहाँ पे चौथी आ रही है सेवन पॉइंट वन। तो इसमें से सबसे स्मॉलेस्ट नंबर बताओ मुझे कौन सा भाई, इलेवन स्मॉलेस्ट होता है या सेवन पॉइंट सेवन या एट या सेवन पॉइंट वन। इलेवन तो सबसे बड़ा नंबर है, सेकंड लार्जेस्ट है एट आपका बड़ा है, थर्ड लार्जेस्ट सेवन पॉइंट सेवन है यहाँ पे, और यहाँ पे लास्ट कौन सा है सेवन पॉइंट वन है। तो मतलब सेवन पॉइंट वन वाली वैल्यू जो है ना, ये सबसे क्या है, स्मॉलेस्ट है, ये सबसे क्या है, स्मॉलेस्ट है। तो यही हमारा क्या होगा भाई, आंसर होगा। बट आंसर के अंदर ये सेवन पॉइंट वन लिखा नहीं होगा। सात पॉइंट एक कब आया, जब आपने फाइव पॉइंट सेवन किया, तो फाइव पॉइंट सेवन वाली जो वैल्यू है ना, ये सबसे स्मॉलेस्ट रहेगी। तो फाइव अपॉन सेवन जो भी होगा ये इसका क्या है आपका करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है, यहाँ पे five point seven, option number B इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो I hope कि आपको पता चला, एक कंक्लूजन मिल गया होगा, ठीक है, कि कैसे हमने ये क्वेश्चन निकालना है। खाली एक जीरो जीरो लगाना है मात्र में और डिवाइड करते रहना। डिवाइड तभी आपकी स्ट्रांग होगी जब आपकी कैलकुलेशन अच्छी तरह से होगी भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन जो मैंने उठाए हुए हैं ये हमारे 2013-14 के अंदर एसएससी के अंदर पूछे गए हुए हैं, ठीक है। तो यही चांसेस हैं। अब एग्ज़ाम का जो लेवल होगा वो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहे, रहेगा यहाँ पे, ठीक है।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, which of one of following is the largest fraction. पीछे हमने स्मॉलेस्ट बताई, अब हमें क्या बताना है, लार्जेस्ट बनानी है। तो लार्जेस्ट फ्रैक्शन निकालने के लिए मैंने आपको पहले बोला है, यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, पहले सिंपल फॉर्म में लिखना है six upon seven. Next term कौन सी है, five upon six, seven upon eight और यहाँ पे फोर अपॉन फाइव। मैंने बोला यहाँ पे ज़ीरो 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 और ज़ीरो लगा दो, ये पूरा तुम्हारा कट जाएगा। ये पूरा जो पूरी वैल्यू एग्जैक्ट करती है ना, तो वो हमने पहले देखना होता है नंबर। तो फाइव से तुम्हारा ये एट टाइम कितना होता है, फोर्टी, ये पूरी वैल्यू कट गई, ठीक है जी। नेक्स्ट तुम्हारा ये बचा, ये वाला बचा है, ठीक है, सेवेंटी को आपने एट से काटना है, तो तुम्हारा देखो भाई ये तुम्हारा कितना टाइम कटेगा, ये आपका सेवन एट जा कितना होता है तुम्हारा भाई यहाँ पे फिफ्टी, हाँ इतना कट जाएगा ना, एट से कटेगा, ठीक है, एट से एट एट यहाँ यहाँ पे कितना हो जाएगा, एट एट या यहाँ पे सिक्सटी फोर हो जाएगा, क्योंकि सेवेंटी के आसपास है ना यो, ठीक है, वही वैल्यू हमें लेनी होती है। तो ये एट पॉइंट समथिंग आएगा, अगर क्लैश करेगा तो हमें ये पूरा सॉल्व करना है, अदरवाइज हमें ये सॉल्व नहीं करना है। अगला देख लेते हैं, अगला सिक्स है और ये ऊपर कितना फिफ्टी है, तो सिक्स का ये ला आसपास मल्टीपल है, ये फिफ्टी के आसपास होना चाहिए, वो कौन सा होता है फोर्टी एट। तो ये सिक्स से तुम्हारा ये भी तुम्हारा कितना कटा, एट टाइम कटा, यहाँ पे भी तुम्हारा एट एट क्लैश आ गया, ठीक है जी। फिर लास्ट वन देख लेते हैं, यहाँ पे ये तुम्हारा कितना टाइम कटेगा भाई, तुम्हारा ये तुम्हारा कट रहा है यहाँ पे, ये तुम्हारा सात आठ कितना होता है, छपुंजा, ठीक है, साठ के आसपास मल्टीपल है, वो सात आठ का ही है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्लैश कर रहे हैं, एट पॉइंट, एट पॉइंट और एट पॉइंट। अब यहाँ पे हमें पूरा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। जब सेवेंटी को हमने एट टाइम किए, यहाँ पे तुम्हें पता है यहाँ पे आठ आठ कितने होते हैं, चौंठ होते हैं, सत्तर में से चौंठ निकाले तो यहाँ पे साठ बच गए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ठीक है, ये आपका कट जाएगा भाई, सात टाइम कितना होता है भाई, छपुंजा होता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे एट पॉइंट सेवन आ गया, ठीक है, एट पॉइंट सेवन रख लिया। अब यहाँ पे तुम्हारा फिफ्टी अपॉइंट क्या है, सिक्स है यहाँ पे, ठीक है जी। तो ये तुमने आठ से कितना टाइम काटा था, अड़तालीस टाइम काटा है, ये ज़ीरो आया, डेसिमल लगा दिया, तो यहाँ पे छः तीन अठारह, तो यहाँ पे एट पॉइंट थ्री आ गया, ठीक है जी। अब यहाँ पे सिक्सटी अपॉइंट सेवन है, यहाँ पे सात आठ कितने होते हैं, छपुंजा होते हैं, यहाँ पे साठ में से छपुंजा निकाले तो चालीस होते हैं, और यहाँ पे आपको सभी को पता है कि सात पाँच कितने होते हैं, पैंतीस, तो यहाँ पे एट पॉइंट फाइव। अब मुझे यहाँ पे थोड़ा इजी हो गया हमारे लिए कि क्वेश्चन को अब हमने एनालाइज कर लिया कि इसमें से अब बड़ी टर्म देखनी है, मुझे सबसे लार्जेस्ट फ्रैक्शन बतानी है, तो 8.5 और 8.3, 8.7 और 8, इसमें से सबसे बड़ा नंबर दिखाई दे रहा है वो मुझे 8.7 दिखाई दे रहा है। तो 8.7 कब आ रहा है, कौन सी फ्रैक्शन के ऊपर आ रहा है, सेवन अपॉन एट के ऊपर आ रहा है। तो मतलब फाइनल मेरा आंसर क्या होगा इसमें से, सबसे लार्जेस्ट फ्रैक्शन हुई सेवन अपॉन एट हो रही है, सेवन अपॉन यहाँ पे एट हो रही है, मतलब six by seven, five by six और सेवन बाई एट और फोर, फोर अपॉन फाइव के अंदर जो सबसे ला-, लार्जेस्ट फ्रैक्शन है वो है सेवन बाई एट। तो op-, which is option number second इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the greatest value among the fraction two point seven, one upon three, five upon six या थ्री अपॉन फोर। तो इसमें से मुझे सबसे क्या निकालना है, ग्रेटेस्ट निकालना है। तो मेरा पहला काम ये होता है वो सीधे यहाँ पे जीरो जीरो लगाना इन सभी के आगे। तो मैंने लिख दिया twenty upon seven, ten upon three, fifty upon six और यहाँ पे थर्टी अपॉन फोर। तो यहाँ पे बेटा आपको टेबल आना ज़रूरी है क्योंकि डायरेक्ट वैल्यू तुम्हें याद रखनी है। ये फोर से तुम्हारा कितना कटेगा, सात चौका अट्ठाईस कटेगा, तो ये सेवन पॉइंट कुछ आंसर आ रहा है, ठीक है। तो ये सिक्स से तुम्हारा कितना टाइम कटेगा, ये एट टाइम कटेगा, एट पॉइंट कुछ समथिंग कटेगा। तो ये तीन से कितना टाइम कटेगा, ये थ्री थ्री या नाइन, मतलब ऐसे तुम्हारा थ्री पॉइंट कुछ कटेगा। और ये सेवन से ट्वेंटी, सात तीन इक्कीस होते हैं, बट ये बीस है तो छोटा चाहिए, तो सात दो कितना हो जाएगा, टू पॉइंट कुछ समथिंग आंसर आएगा। तो इसमें से अब मुझे क्या निकालना है भाई, यहाँ पे फ्रैक्शन निकालनी, कौन सी, ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालनी, ग्रेटेस्ट वैल्यू। तो ग्रेटेस्ट मतलब सबसे बड़ा नंबर। तो सबसे बड़ा नंबर बताओ मुझे कौन सा, two point something, three point something, eight point something या सेवन पॉइंट समथिंग। तो इनमें से सबसे बड़ा जो नंबर है वो है एट पॉइंट समथिंग। तो एट पॉइंट समथिंग कब आ रहा है यहाँ पे, कौन सी फ्रैक्शन के ऊपर आ रहा है, फाइव पॉइंट सिक्स। तो यहाँ पे it means यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है जी, फाइव पॉइंट सिक्स। तो I hope कि इतना आपको क्लियर हो गया। अब एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपको देने जा रहा हूँ यहाँ पे, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और वो क-, बड़ी बार वो पूछा जाता है और ऐसा सवाल पूछे जाएँगे आपसे, क्योंकि लेवल जो है वो हम हार्ड लेवल करेंगे तो ही इजी लेवल आपका आराम से निकल जाएगा एग्जाम के अंदर। अब ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बोल रहा है the greatest among the following number. अब ग्रेटेस्ट नंबर बताना है, पहले फ्रैक्शन में था, अब यहाँ पे पावर्स में आ गया, थ्री की power one by three, two की power one by two, one, तो यहाँ पे सिक्स की पावर वन बाई सिक्स है यहाँ पे, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे बेटा जब ये वाले क्वेश्चन आ जाते हैं तो इसके अंदर बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे अगर जीरो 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 भी लगाएँगे तब भी पावर वन बाई थ्री है, वन बाई टू है, यहाँ पे वन बाई सिक्स है। तो जिससे कारण यहाँ पे बच्चा जो है ना इस क्वेश्चन को छोड़ के आता है, उसको पैटर्न नहीं पता चलता। देखो क्वेश्चन हम कब छोड़ते हैं एग्जाम के अंदर, जब हमारे माइंड में स्ट्राइक नहीं करता कि कौन सा यहाँ पे मेथड लगना है, ठीक है। और वो कब होता है, जब हमने वो पढ़ा नहीं होता स्टेप, ठीक है। बट घर में अगर ये हमने पहले क्वेश्चन में अगर मैं आपको करवा रहा हूँ तो एग्जाम में आपको क्या होगा कि ये टाइप आज सर ने हमें करवाई थी, इसकी अप्रोच ऐसे करेंगे, एक आपको हिंट मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अब देख लेते हैं इसका हिंट क्या होगा भाई। तो बेटा देखो भाई, मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया थ्री वन बाई थ्री, ठीक है, to one by two, one की power one which is equals to one, तो ऐसा लिखने में कोई हमें दिक्कत नहीं हुई है। तो सिक्स की पावर वन बाई सिक्स। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना तो ये जो पावर तुम्हें दिखाई दे रही है ना, ये वन बाई थ्री, वन बाय टू, वन और वन बाय सिक्स, ठीक है। इनके जो डिनोमिनेटर होते हैं ना, एक इनके डिनोमिनेटर, वो मुझे यहाँ पे सॉल्व करना पड़ता है। इनके डिनोमिनेटर का एलसीएम लेना पड़ेगा। इन द सेंस आपको सिंपल वर्ड में बोलूँ तो एलसीएम का क्या लेना पड़ेगा हमें यहाँ पे, डिनोमिनेटर लेना है, सॉरी एलसीएम लेना, डिनोमिनेटर का हमें क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम। जब भी पावर्स आती है ना, अगर मेरे पास ये क्वेश्चन ऐसा होता थ्री की पावर टू, टू की पावर फोर, वन की पावर सिक्स और सिक्स की पावर टू, तो तब मैं आराम से इसके स्क्वायर निकाल लेता, ठीक है। तो मैं आराम से यहाँ पे क्वेश्चन इसको यहाँ पे क्या करता, सॉल्व कर लेता, तो मुझे नंबर बड़ा नंबर पता चल जाता। बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारे पास पावर ही यहाँ पे फ्रैक्शन में है, क्योंकि अभी फ्रैक्शन चैप्टर चल रहा है तो पावर्स ही फ्रैक्शन में ही होगी। अगर मैं इसकी पावर्स में क्या करूँ, सिंपल पावर्स ले आऊँ, जैसे थ्री की पावर स्क्वायर है, टू की पावर यहाँ पे सिक्स हो सकती है, वन की पावर सिक्स है, तो यहाँ पे सिक्स की पावर टू थ्री जो भी समथिंग है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, कोई भी एक ऐसा पावर के अंदर नंबर लेना है जो वो पूरा तीन से भी कटे, दो से भी कटे, एक से भी कटे और छः से भी कटे। तो मैंने क्या नंबर लिया, थ्री टू वन सिक्स का हमने क्या लेना है, एलसीएम। एलसीएम किसका ले लिया, डिनोमिनेटर का, थ्री टू वन और सिक्स का, जो कि कितना होता है बेटा, ये सिक्स ही होता है। एलसीएम सिक्स ही होगा यहाँ पे, थ्री टू सिक्स का एलसीएम कितना होता है, सिक्स। तो यहाँ पे देखो नंबर मुझे पता चल चुका छः। तो अब आपने ये पावर है जैसे वन बाई थ्री है, इनका एक नंबर ले लो सिक्स, ठीक है, मल्टीप्लाई सिक्स, इधर ही मल्टीप्लाई सिक्स कर लो, इधर ही मल्टीप्लाई सिक्स कर लो और इधर ही मल्टीप्लाई क्या कर लो, सिक्स कर लो। ऐसे करने पे ऊपर हमें क्या मिला, ऐसा करने के ऊपर हमें मिला थोड़ा सा क्वेश्चन का यहाँ पे हिंट मिल चुका है। अब हम आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखना भाई, ये तीन से तुम्हारा कितना टाइम कटेगा, तीन दो से छः, ये दो से कितना टाइम कटेगा, दो से तीन टाइम कटेगा, ठीक है। ये छः और छः कैंसिल हो गया। अब क्या बचा मेरे पास, थ्री की पावर टू, टू की पावर तीन, वन की पावर सिक्स और यहाँ पे सिक्स की पावर वन, क्योंकि सिक्स और सिक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। अच्छा थ्री का स्क्वायर कितना होता है बेटा, ये नाइन होता है, टू का क्यूब कितना होता है भाई, ये एट होता है, वन का कितना होता है, वन ही रहेगा, सिक्स की पावर वन कितनी होती है, सिक्स। अच्छा मुझे बताओ इनमें से बड़ा नंबर कौन सा है, नाइन एट वन या सिक्स, नाइन एट वन या सिक्स, इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन है। तो आपने बोला सर यहाँ पे नाइन जो है ना ये सबसे यहाँ पे लार्जेस्ट नंबर है, नाइन क्या है, ये सबसे लार्जेस्ट नंबर है, और सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा, वन है यहाँ पे, ठीक है। सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, वन है यहाँ पे। अच्छा नाइन लार्जेस्ट नंबर कब आया, जब किसकी पावर क्या थी, थ्री की पावर वन बाई थ्री थी। तो यहाँ पे थ्री की पावर वन बाई थ्री क्या है, सबसे लार्जेस्ट नंबर होगा। तो यही मेरा क्या हुआ, आंसर होगा थ्री की power one by three. I hope कि आपको ये यहाँ पे आ, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ यहाँ पे इस लेक्चर को लाइक करना ना भूलें भाई, ठीक है जी। उसी से हमें यहाँ पे मोटिवेशन मिलता है यहाँ पे। और आपको एक चीज़ शायद कम करने लगे हो, शेयर कम करते हो, ठीक है, पहले आप वीडियोस को शेयर अच्छा करते थे यहाँ पे, बट आजकल आप शेयर नहीं करते हो, ठीक है। बट चलो उससे हमें कोई लेना देना नहीं, हमें हमें अपना सिलेबस कंप्लीट करना है जैसे मर्जी कोई भी हाल में, ठीक है। सो, चलते हैं अब अगले कंसेप्ट के ऊपर। अगला क्वेश्चन है which is the largest of following fraction. इनमें से सबसे लार्जेस्ट बताना है। Two by three, three by five, eight upon eleven, eleven upon seventeen. तो ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे मैं आपको करवा चुका हूँ अभी तीन से चार क्वेश्चन, ठीक है, पाँच क्वेश्चन तक हमने कर लिए हैं। तो अब ये देते हैं आपको सीधे होमवर्क, ठीक है। ये क्या है तुम्हारा भाई होमवर्क, और आपने मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर इसका आंसर पक्का देना है। जो इसका आंसर देगा तो it means उसने वीडियो यहाँ पे पूरी देखी है, ठीक है। और जिसने नहीं दिया होगा आंसर, मतलब उसने वीडियो यहाँ पे स्किप कर दिया, उसको पता नहीं चला कि ये मैंने क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया है कि नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो बेटा फिर बाद में मत बोलना कि सर आपने ये हमें टाइप नहीं करवाई थी, क्योंकि टाइप क्या होती है कि हर एक क्वेश्चन आपको नहीं करवाया जाता है यहाँ पे, उसी लेवल के यहाँ पे टाइप के क्वेश्चन आपको करवा सकते हैं एक एक। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे अगला जो कंसेप्ट है वो चेंज होने जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन इसी टाइप के ऊपर नहीं है, ठीक है। बस ये नाम आपको वीडियो का मिल जाएगा यहाँ पे फ्रैक्शन पार्ट, बट इसके अंदर और क्या-क्या क्वेश्चन बनेंगे वो यहाँ पे वीडियो पूरी देखने के ऊपर आपको मिलेगा, ठीक है। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, if a number is as much greater than thirty one as it is less than seventy five then the number is. मुझे नंबर बताना कि नंबर क्या रहेगा। तो बेटा जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं NUMBER SYSTEM के अंदर कि नंबर क्या रहेगा, तो सबसे पहले आपका काम होता है नंबर को लेट करना, ठीक है। मैंने क्या किया, लेट नंबर बी एक्स, मैंने नंबर क्या मान लिया एक्स। अब आपने वो वहाँ पे ये लाइनें नहीं लिखनी है वहाँ पे कि लेट नंबर बी एक्स, आपने डायरेक्ट करना है कि एक्स एक आपका नंबर होगा, ठीक है। फिर आपको स्टेटमेंट समझने पड़ेगी, जब तक आपको स्टेटमेंट में समझ नहीं आएगा तब तक आपको यहाँ पे क्वेश्चन नहीं निकलेगा और बच्चा छोड़ के आ जाता है। बोल रहा है यहाँ पे if a number is as much greater than thirty one, मतलब ये नंबर जो है ना वो थर्टी वन से बड़ा होना चाहिए। अगर कोई चीज़ बड़ी है तो वो यहाँ पे बड़ा नंबर पहले आता है और छोटा नंबर जो है वो यहाँ पे बाद में। यहाँ पे देखो x माइनस थर्टी वन, इस लाइन का ये मतलब है भाई कि नंबर जो है ना वो बड़ा है किससे, थर्टी वन से। तो मैंने रख दिया x माइनस थर्टी वन, क्योंकि यहाँ पे x की वैल्यू यहाँ पे थर्टी वन से बड़ी है, इसलिए यहाँ पे x माइनस थर्टी वन लिखा है, ठीक है। जो कि क्या लेस देन है किसके, सेवेंटी फाइव के। ये नंबर अब जो है वो सेवेंटी फाइव से कम भी है यहाँ पे, ठीक है, सेवेंटी फाइव से कम है तो ये सेवेंटी फाइव नंबर बड़ा हो गया, तो ये दूसरा नंबर है वो इससे क्या है, कम है, तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव माइनस एक्स लिख दिया यहाँ पे मैंने।
और बीच में आपने यहाँ पे डाल देना है इक्वालिटी भाई, ठीक है, क्योंकि हमें नंबर ही निकालना है ना, दो बार नंबर यहाँ पे वर्ड नंबर दो बार यूज हो रहा है, एक 31 के साथ और एक 75 के साथ, तो बीच में इक्वालिटी निकालेंगे तो ही हमारा यहाँ पे x की वैल्यू निकलेगी। अब देखना ये माइनस का x जो है ये इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का x, और ये माइनस थर्टी वन इधर का वहाँ के प्लस का हो जाएगा भाई, ठीक है जी, इतना क्लियर है आपका भाई। तो देख लो कर लो भाई, ये x minus का इधर आके प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे x plus x which is equals to seventy five minus thirty one, sorry यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितने x हो गए यहाँ पे, टू एक्स हो जाएंगे भाई, ठीक है जी। तो यहाँ पे देख लो भाई, जब इसको 75 और 31 को ऐड करोगे तो ये 5 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 7 3 कितने हो जाएंगे, 10 हो जाएंगे, that is 106 आ जाएगा। तो x की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि x देख लो भाई 106 अपॉन में यहाँ पे 2 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 2 यहाँ पे x के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे अब क्या करना है, यहाँ पे इधर आके डिवाइड हो जाएगा। तो x की वैल्यू तुम्हारे पास कितनी निकल के आई यहाँ पे 53। इसको हम एक और मेथड से हम निकाल सकते हैं, जैसे कहीं भी आपके दो नंबर दिए हों और बोला जाए कि एक नंबर बड़ा और एक नंबर छोटा की बात कर रहा है यहाँ पे, तो याद रखना यहाँ पे बड़ा नंबर आपने लिखना है यहाँ पे, छोटा नंबर यहाँ पे रखना भाई, ठीक है जी। छोटा नंबर क्या 31 और बड़ा नंबर क्या 75। अब आप देखो इन दोनों का डिफरेंस कितना बेटा, 75 और 31 का डिफरेंस जो है ना वो क्या 44 आ जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस कितना 44। अब देखो भाई, अगर आप ये वाला ले रहे हो 31 वाला, तो ये नंबर क्या है, बड़ा है, तो अगर आप यहाँ से पहला नंबर ले लो तो यहाँ से भी आपका आंसर आ जाएगा। 31 है, ठीक है, थर्टी और सॉरी थर्टी वन है यहाँ पे, तो 31 मैंने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। प्लस क्या करना है, डिफरेंस कितना 44 का डिफरेंस है, और डिवाइडेड बाय 2 कर देना। ये 2 कहाँ से आ रहा है बेटा, ये आपको समझाने के लिए लाया 2, ये वाला टू एक्स होगा तो इसलिए डिवाइडेड बाय 2 हमने कर दिया हुआ भाई, ठीक है। एक सेकेंड रुकना, यहाँ पे बैटरी डेड है लैपटॉप की, सेकेंड, हाँ अब ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे ये 2 से कितना टाइम करेगा, 22 टाइम, तो 31 प्लस 22 कितने होते हैं बेटा, ये आप सभी को पता है, यहाँ पे कितने होते हैं 53, तो आंसर मेरा कितना होगा 53 आ जाएगा भाई, ठीक है जी। अगर सेम हम ऐसा यहाँ पे कर दें, ये वाला नंबर 44 आए, पहले हमने लिया 31 क्योंकि ये नंबर बड़ा था, क्योंकि ये 44 ये वाला इससे बड़ा आएगा तो हमने प्लस कर दिया, ठीक है। अगले नंबर के अंदर हमने क्या करना है, इसको हमने माइनस कर देना, अगर बड़ा वाला नंबर ले लें, ठीक है। सेकंड मेथड से निकालना हो तो 75 माइनस क्या कर देना, 44 डिवाइडेड बाय 2। यहाँ पे हमने 44 डिवाइडेड बाय 2 प्लस किया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है जी। तब भी आपका आंसर 53 ही आएगा, देख लेना काट के, ठीक है। ये 22 टाइम कट जाएगा, 75 में से 22 गए तो तुम्हारे पास यहाँ पे कितने बचते हैं, 53 ही बचते हैं भाई, ठीक है जी। कुछ नहीं किया, खाली हमने डिफरेंस लिया 44, उसको 2 से डिवाइड कर दिया और 31 में जोड़ देंगे तो यहाँ पे ये आपका नंबर फिर भी आपको निकल जाएगा। 75 में माइनस कर दें तब भी आपको वही नंबर आपको आएगा, ठीक है। ब-, अगर ये क्वेश्चन समझ नहीं आया तो प्लीज़ वीडियो को एक बार फिर से यहाँ पे रिवाइज करना, यहाँ पे थोड़ा सा पीछे लेके जाना, नहीं तो आपका ये एक्स वाला मेथड बिल्कुल आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है जी। पता चल गया। अब अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे टू नंबर्स डिफर बाय 5, मतलब दो नंबर का डिफरेंस है ये 5 है। If their product is 336, उनकी जो प्रोडक्ट है मल्टीप्लाई, उन्हीं दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके मेरा 336 भी आना चाहिए। तो आपसे पूछ रहा है the sum of the two number is, वो दो नंबर जो आपने निकाले होंगे, जो आपने लेट किए हैं, उनका आपने लास्ट में सम निकालना। मतलब मैं यहाँ पे दो नंबर लेट कर लेता हूँ, यहाँ पे ए और यहाँ पे बी ले लिए दो नंबर, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ पे पहली कंडीशन क्या बोली जाती है, two numbers differ by 5, दो नंबर का जो डिफरेंस है वो ए माइनस बी किसके बराबर देके रखा है, 5 के बराबर देके रखा हुआ। एंड देयर प्रोडक्ट is 336, और इन्हीं नंबर की प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यो ए और बी की मल्टीप्लाई करके आपका कितना आंसर आना चाहिए, 336 भी आपका आना चाहिए। तो मेरे से लास्ट में पूछा है the sum of the two number is, मतलब ये ए और बी आपके दो नंबर होंगे और इनका सम आपसे पूछ रहा है, बस ये आपने ये निकालना लास्ट में, ए प्लस बी आपने निकालना भाई, ठीक है जी। तो बेटा इसके अंदर एक आइडेंटिटी यहाँ पे यूज होगी, यहाँ पे वो आइडेंटिटी क्या है यहाँ पे, that is x plus Y का होल स्क्वायर, जो कि किसके बराबर होगा, एक्स माइनस वाई के होल स्क्वायर का प्लस 4 टाइम एक्स वाई भाई, ठीक है। ये एक आइडेंटिटी है, ये आपकी नाइन्थ क्लास के अंदर आपकी ये पढ़ा होगा आपने भाई, ठीक है जी, नंबर्स के अंदर। तो यहाँ पे x plus y whole square which is equals to x minus y का whole square plus four x y. तो ये एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, ठीक है जी, ये आपने यहाँ पे इसको रहने दो क्योंकि एक्स प्लस वाई की हमारे पास वैल्यू नहीं है। अब वेयर एक्स और वाई अब हमने क्या लेट किया है, ए और बी, ठीक है जी। तो ये आपकी आइडेंटिटी थी, तो यहाँ पे इसको हम अगर अपनी फॉर्म में लिखा जाए तो ये होगा ए प्लस बी का whole square which is equals to A minus B का whole square plus 4 time x Y. अब आप देख लो बेटा ये ए प्लस बी है तो ये आपको ए प्लस बी यहाँ पे ये आपने निकालना है, but minus B, A minus B की वैल्यू आपके पास है कितनी, 5 है, तो 5 का स्क्वायर कर दो कितना हो जाएगा, that is 25 plus 4 time x Y, x Y यहाँ पे सॉरी यहाँ पे ए बी लिख लेना यहाँ पे, फोर टाइम ए और बी यहाँ पे। तो और ए और बी की वैल्यू क्या है, ए और बी की वैल्यू है 336, तो यहाँ पे four into three hundred thirty six आ जाएगी। तो फाइव का square that is twenty five plus, ठीक है, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे ये कितना हो जाएगा, ये छः चौका यहाँ पे चौबीस हो जाएगा, दो कैरी हो जाएगा, चार तीन बारह, बारह और दो चौदह हो जाएगा, ठीक है, एक कैरी चार तीन बारह और एक तेरह हो जाएगा, ठीक है। One three double four plus twenty five करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन थ्री सिक्स नाइन। तो बेटा यहाँ पे ये किसकी वैल्यू निकली है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर की वैल्यू निकली है। और हमें चाहिए क्या लास्ट में, ए प्लस बी चाहिए। तो बेटा यहाँ पे देखो ए प्लस बी यहाँ पे निकालना, ये है जो यहाँ पे स्क्वायर है, इधर आके क्या आएगा इक्वल्स टू के अंदर ये अंडर रूट हो जाएगा, that is one three six और नाइन। और अगर आपको याद हो, ठीक है, स्क्वायर और क्यूब अगर आपको आते हैं तो आप आराम से निकाल सकते हैं। ये वन थ्री सिक्स नाइन जो होता है ये थर्टी सेवन का होता है यहाँ पे अंडर रूट। तो यहाँ पे ए प्लस बी का यहाँ पे सम कितना आया, यहाँ पे थर्टी सेवन आया, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका करेक्ट हो जाएगा। इसी को अगर आपने थोड़ा सिंपल वे में निकालना है ना, ठीक है, ये तो हो गया कि लेंदी मेथड आपका जनरल अप्रोच। अगर सिंपल मेथड निकालना है तो यहाँ पे देखना भाई 336 आपका ये है, ये कब आता है, जब आपने किसी दो नंबर को मल्टीप्लाई किया होगा तो 336 आएगा, ठीक है जी। तो मैंने 336 के ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि उन्हीं दो नंबर को मल्टीप्लाई करके मेरा 336 आना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इसके बना लेता हूँ, यहाँ पे एक सेकेंड रुकना, आ, इसको मैं टू इंटू टू कितना होता है, फोर होता है, फोर टू जा एट, एट टू जा कितना हो गया सिक्सटीन, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा सिक्सटीन हो गया, ठीक है, सिक्सटीन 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 और यहाँ पे तीन और इंटू सात। तो ये यहाँ पे मैंने इसके फैक्टर बना लिए हैं। अब इन सभी को मल्टीप्लाई करना आपका 336 आपका आ जाएगा भाई, ठीक है जी। अब देखना भाई, मैंने बोला है कि दो नंबर ऐसे होने चाहिए कि उनका जो डिफरेंस है वो पाँच होना चाहिए। वो अब इसी में से जो फैक्टर बनाया ना, इसी में इसी में से यहाँ पे अब आपने वो दो नंबर चूज करना है जिनका डिफरेंस आपका पाँच आए। ये चार चार आठ आठ दो कितने होते हैं, सॉरी दो दो चार चार दो आठ आठ दो सोलह, ये सोलह हो गया। सोलह इंटू ये सात और तीन कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं। तो क्या देखा, सोलह और इक्कीस का यहाँ पे डिफरेंस फाइव है। अगर ये फाइव है तो इसका सही आंसर हो जाएगा, और नहीं है तो फिर आपको कोई और फैक्टर यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। तो सोलह और इक्कीस आपका डिफरेंस इनका देखो, सोलह पाँच इक्कीस होता है तो डिफरेंस ही फाइव है, और इन्हीं नंबरों को यहाँ पे मल्टीप्लाई करके सोलह और इक्कीस को मल्टीप्लाई करके आपका तीन सौ छत्तीस भी आ रहा है। तो मतलब आपका पहला नंबर होगा यहाँ पे सोलह और दूसरा नंबर होगा इक्कीस, और लास्ट में हमने क्या निकालना है, इसका सम निकालना है। तो छः प्लस एक कितना हो गया सात, दो और एक कितना हो गया तीन, तो सैंतीस आपका आंसर, ठीक है, थर्टी सेवन आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है the sum of two number is twenty and their product is eighty. ठीक है, पिछला क्वेश्चन भी सेम था, एज it is ही था। ठीक है, यहाँ पे क्या बोला, what will be the sum of their reciprocal. ठीक है, उनके सम का रेसिप्रोकल बताना है मुझे। देखो भाई, यहाँ पे आपके पास दो नंबर आपको लेट करने पड़ेंगे, ए, ए और बी यहाँ पे। ठीक है, बोल रहा है सम ऑफ टू नंबर मतलब ए प्लस बी को यहाँ पे ऐड करके आपका ट्वेंटी आना चाहिए यहाँ पे। एंड there product, product का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना, और इन्हीं दो नंबर की प्रोडक्ट जो है वो किसके बराबर आनी चाहिए, अस्सी के बराबर आनी चाहिए। ठीक है, और बोलता है what will be the sum of their reciprocal. Number आपके पास थे ए और बी, अब बोल रहा है इनका रेसिप्रोकल। अब ए का रेसिप्रोकल क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा था इसका रिवर्स, तो that is one by A, तो बी है तो बी का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, वन बाई बी, और इनका यहाँ पे सम पूछ रहा है, बस ये पूछ रहा है one upon A plus one upon B आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखना भाई, यहाँ पे one upon A plus one upon B मेरे से पूछ रहा क्या आएगा। तो जब इसको मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास a plus B की वैल्यू बीस है और a और b की वैल्यू यहाँ पे एटी है। तो जब यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे उठा के यहाँ पे ले जाता हूँ b को, और a को उठा के यहाँ पे ले जाता हूँ, क्रॉस प्रोडक्ट करनी है, तो ये कितना हो जाएगा b into one B plus A into one कितना हो जाएगा a, और अपॉन में इन दोनों की मल्टीप्लाई a और b की, that is a और b। ठीक है, ये b plus ए करूं चाहे a plus B करूं, आंसर फिर भी सेम होगा। तो इसको b plus ए को मैं a plus B भी लिख सकता हूं और नीचे आपका ए बी। अब आपके पास क्वेश्चन सिंपल कैसे हो गया, क्योंकि a plus B की आपके पास वैल्यू बड़ी है और a into B की वैल्यू भी है। a plus B की वैल्यू कितनी है, तो आपके पास ट्वेंटी है बेटा, और a into B product किसकी, इनकी एटी के बराबर है। तो इनका रेसिप्रोकल मुझे बताना है, तो बीस से ये कितना टाइम चला जाएगा, चार टाइम अस्सी, तो रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा one upon four. The sum of reciprocal वो कितना हो जाएगा वन अपॉन फोर, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अ, अगर मैं कुछ ज़्यादा स्पीड के अंदर पढ़ा रहा हूँ तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कर देना, मैं अगली बार अपनी स्पीड या स्लो कर लूँगा। अगर यहाँ मैं कुछ ज़्यादा स्लो पढ़ा रहा हूँ तो वो भी आप मुझे बता देना, मैं आ, अपनी स्पीड जो है वो इंक्रीज़ कर लूँगा भाई। ठीक है, बट कंसेप्ट आपको समझ आना चाहिए, बिना कंसेप्ट के हम आगे नहीं चलेंगे ना। ठीक है, बट मुझे एक बार पता चलना चाहिए कि आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the largest two digit prime number is. ठीक है, दो डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर कौन सा होता है? दो डिजिट मतलब ये वाला, ठीक है, इन दो डिजिट को मिला के एक नंबर बनता है मेरे पास। तो largest two digit prime number बताना है। तो प्राइम नंबर वो होते हैं, आपको सभी को पता है प्राइम नंबर क्या होता है, जिस it has only two factor.
ठीक है, ओनली टू फैक्टर हो जिसके, उसी को हम बोलते हैं क्या, प्राइम नंबर्स बोलते हैं। या तो वो वन के टेबल में आए या तो वो इटसेल्फ अपने ही टेबल में आए और किसी के टेबल में ना आए भाई, ठीक है, ये दो फैक्टर होते हैं। तो जब बात करते हैं 87 की, तो 87 आपका यहाँ पे देखो भाई, ये वन के टेबल में भी आता है, ठीक है, और ये थ्री के टेबल में भी आता है और ये 87 के टेबल में आता है। तो इसके यहाँ पे मोर देन यहाँ पे टू फैक्टर बन रहे हैं, तो ये आपका प्राइम नंबर नहीं हो सकता, ये आपका प्राइम नंबर नहीं है यहाँ पे, ठीक है जी। 89 एक आपका प्राइम नंबर है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये आपके वन के टेबल में आता है या तो 89 के टेबल में आएगा, ठीक है, तो ये 89 यहाँ पे रह सकता है अभी तक। 93, 9 और 3 कितने था, 12। अगर किसी के डिजिट का सम यहाँ पे 3 से डिवाइड हो जाता है, वो नंबर पूरा 3 से डिवाइड होता है, तो 93 जो है ये आपका पूरा 3 से डिवाइड होता है, तो ये आंसर भी नहीं होगा। तो 97 जो है ना, 97 एक आपका प्राइम नंबर है यहाँ पे। तो अब आप देख लो यहाँ पे लार्जेस्ट पूछा है या स्मॉलेस्ट पूछा है, लार्जेस्ट पूछा है तो 89 भी है यहाँ पे और 97 भी है। 89 और 97 में से लार्जेस्ट कौन सा नंबर है, 97। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, 97 यहाँ पे largest two digit prime number होता है। टू डिजिट प्राइम नंबर कितना भाई, 97। और अगर बात कर रहा हूँ यहाँ पे smallest three digit prime number, smallest three digit prime number वो कितना होता है, वो मैंने आपको पहले या दूसरी वीडियो के अंदर आपको बताया था, पहली वीडियो के अंदर, तो आपने मुझे वो कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है यहाँ पे इसका आंसर कि smallest three digit prime number कौन सा होता है भाई, ठीक है। मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा कि कब आप ये आंसर दोगे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which of following statement is the true, ठीक है, मुझे बताना है कि ये दो स्टेटमेंट आपके पास दिए, इनमें से कौन सी ट्रू है यहाँ पे, ठीक है जी, ये आपके पास ऑप्शन है भाई, ठीक है जी। अब देखो पहली स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि two is a prime number. देखो बेटा, जब मैंने आपको प्राइम नंबर के बारे में पढ़ाया था स्टार्टिंग में, तो आपको ये बताया था कि जो प्राइम नंबर जो होते हैं वो स्टार्ट होते हैं यहाँ से टू से, ठीक है, टू से प्राइम नंबर स्टार्ट होते हैं और यही इकलौता एक इवन प्राइम नंबर है, बाकी सारे जितने भी प्राइम नंबर्स हैं वो आपके सारे के सारे ऑड होते हैं, बट टू ओनली एक इवन प्राइम नंबर है। तो यहाँ पे पहली स्टेटमेंट हमारी हो जाती है ट्रू, ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी हो जाती है ट्रू। अब देखते हैं सेकंड स्टेटमेंट भाई, अगला क्या बोल रहा है यहाँ पे कि four is a composite number. Now आपको मैंने सेकंड वीडियो के अंदर ये भी बताया था या फर्स्ट वीडियो के अंदर कि कंपोजिट नंबर कौन से होते हैं। कंपोजिट नंबर वो होते हैं जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर हों, ठीक है, दो से ज़्यादा फैक्टर हो, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, ठीक है। और प्राइम नंबर क्या होते हैं, जिसके सिर्फ ओनली टू फैक्टर्स हो बस, ठीक है जी, दो से कम नहीं, ठीक है, और दो से ज़्यादा नहीं, ओनली टू, तो वो कहलाते हैं प्राइम नंबर। और कंपोजिट नंबर कौन से होते हैं, जिसके ओनली क्या हो भाई, जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर हो, दो से कम वाले फैक्टर आपके कंपोजिट नंबर नहीं हो सकते। जैसे वन है, टू है यहाँ पे, थ्री है यहाँ पे, फोर, फाइव, सिक्स, ये नंबर ले लेते हैं। अब इसमें से मुझे कंपोजिट नंबर बताना है। तो देखो भाई, जब मैं वन के फैक्टर लूँगा तो वन का ओनली एक ही फैक्टर होता है, one into one one, one किसी और टेबल में नहीं आता। तो टू का फैक्टर लूँ तो ये वन के टेबल में भी आता है भाई, वन इंटू टू टू होता है, और टू इंटू वन करूँ तो ये कितना होता है, टू होता है। तो अगर किसी भी चीज़ के दो फैक्टर हैं तो वो प्राइम नंबर कहलाता है, तो ये प्राइम नंबर हो गया शुरू। अब तीन के लेते हैं तो तीन का ले लो, वन इंटू थ्री कितना हो गया, थ्री, ठीक है, थ्री इंटू वन कितना हो गया, ये भी हो गया थ्री। तो यहाँ पे ये भी प्राइम नंबर है क्योंकि इसके आगे और फैक्टर नहीं बन रहा है। अब बात करते हैं फोर की, तो ये वन इंटू यहाँ पे फोर कितना होता है, फोर हो गया, ठीक है, टू इंटू टू कितना हो गया, ये फोर हो जाएगा, और फोर इंटू वन कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो देखो भाई, इसके दो से ज़्यादा फैक्टर बन रहे हैं तो ये कौन सा नंबर कहलाएगा, कंपोजिट नंबर कहलाएगा। तो स्टेटमेंट सेकंड भी आपकी ट्रू है यहाँ पे, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, both first and second statement are true, ठीक है जी। सो आज की जो वीडियो है वो मैं इतना ही रखूँगा, इतने ही क्वेश्चन आज मैंने लाए थे। ज़्यादा क्वेश्चन लाऊंगा तो आपके लिए थोड़ी सी डिफिकल्टी हो जाएगी, ठीक है, समझने में। तो जितने जितने मैं आपको करवा रहा हूँ क्वेश्चन, ये काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। So please like share and comment करना ना भूलें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर इस चैनल के ऊपर न्यू हो तो प्लीज़ टेलीग्राम ग्रुप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, वहाँ पे और ज़्यादा ट्रैफिक लाओ, बच्चे लाओ भाई, ठीक है जी। क्योंकि यो इसका जो पीडीएफ है वो यहाँ पे आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिलेगा, और आपको एक यहाँ पे आपको हमारी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा भाई, ठीक है। वहाँ से आके आप इसका पीडीएफ पूरा डाउनलोड कर सकते हैं भाई, ठीक है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ना जाना, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ही जाना, सॉरी, ठीक है। So thank you friends, have a nice day.